Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं आकृति और I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी यहाँ पर बहुत ही अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको लेकर आई हूँ अपने खेत और यहाँ पर लग रहा है रोपा। जो धान के पौधे होते हैं छोटे छोटे, जो सबसे पहले लगाए जाते हैं उसको रोपा बोलते हैं। और मैं वही आपको दिखाने लेकर आई हूँ आज स्पेशली कि यहाँ पर रोपा कैसे लगता है और यहाँ की लेबर कैसे अपना काम करती है खेत में जाके। तो चलिए फ्रेंड्स, दिखाते हैं आपको कि रोपा लगता कैसे है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पे इतना कीचड़ मचा हुआ है और यहाँ से हम आए हुए हैं। ट्रैक्टर निकलता है, इस कारण से यहाँ पे इतना कीचड़ है, तो बड़े आराम से मेरे को जाना पड़ेगा। देखिए कितना खतरनाक कीचड़ है यहाँ पर। और फ्रेंड्स ये यहाँ पे ऐसे रोपा लगता है जैसे यहाँ पे सब लगा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। पापा के साथ आए हुए हैं हम। अब ये रोपा निकाल रहे हैं, लगा रहे हैं, मतलब पहले वो कहीं से निकाल के फिर लगाते हैं ना, यहीं पे था, अलग अलग कर रहे हो। तो पहले इकट्ठा इसको बोया जाता है और फिर एक एक करके, जैसे आप ये देख रहे हैं ये रखे हुए हैं, तो एक एक करके फिर इसको ऐसे लगाया जाता है। तो एक लाइन से यहाँ सारी लेबर ऐसे रोपा लगा रही है। तो फ्रेंड्स देखिए आप, इस प्रकार से रोपा लगता है। तो बाकी सामने के खेत में वहाँ तो पूरे में लग गया है और ये वाला खेत लास्ट बचा है इतना, और कुछ इस साइड बची हुई है और इस साइड भी है, तो यहाँ पर भी लगेगा रोपा और आगे तो लग चुका है। हमारा खेत जो है तो वो NH 30 के जस्ट बगल में ही है। तो ये NH 30 highway आपको दिख रहा है, पहले मैंने आपको दिखाया है यहाँ पे। और हमारा खेत जस्ट यहाँ बगल में है NH 30 के। बाकी ये आगे जो खेत दिख रहे हैं तो ये भी हमारे ही खेत हैं। रोपा लगने के लिए फ्रेंड्स पहले तो खेत में पानी की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, इम्पॉर्टेंट है पानी। और उसके बाद ट्रैक्टर से इसको मचाया जाता है, मिट्टी को गीला किया जाता है, जिससे रोपा बहुत आसानी से लग जाता है यहाँ पे।
तो फ्रेंड्स ये रखा हुआ है रोपा, इसको इकट्ठा उखाड़ा जाता है और फिर इसको एक एक करके लगाया जाता है। तो कुछ इस प्रकार है ये धान के स्टार्टिंग है, इस प्रकार इसको लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि किस प्रकार यहाँ पर रोपा लगता है और पीछे labour हमारे यहाँ रोपा लगा रही है। और यहाँ तो बारिश हुई, मैंने आपको कल भी बताया था वीडियो में कि बारिश ही हुई है इतनी ज़्यादा। तो बारिश वैसे बहुत इंपॉर्टेंट है रोपा लगने के लिए, खेती के लिए, धान की जो हमारे यहाँ ये खेती हो रही है इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिना पानी के यहाँ पे ये रोपा नहीं लग सकता, क्योंकि अगर धूप निकलेगी तो ये रोपा बिल्कुल सूख जाएगा और ख़राब भी हो जाता है, तो फिर उसको निकाल के फिर नया लगाना पड़ता है। तो इस कारण से बारिश बहुत ज़रूरी है। तो बारिश हुई है तो अभी फसल हमारी काफ़ी हद तक अच्छी है, क्योंकि बारिश के कारण रोपा भी बहुत अच्छे से लग गया है और बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से बारिश हुई, मतलब कोई ऐसा गैप नहीं आया, क्योंकि बारिश होती फिर धूप निकल आती, तो वो इस टाइम पर नहीं हुआ ऐसा कुछ भी। तो फसल तो बहुत अच्छी है इस टाइम पर। और खेत में हो तो बहुत ठंडी हवा चल रही है, बढ़िया मौसम है और यहाँ से बढ़िया शांति है, बहुत अच्छा लग रहा है खेत में। तो फ्रेंड्स हम यहाँ से आए हुए थे, वो पापा खड़े हुए हैं मेरे पापा तो दिन भर बस खेत में ही रह जाते हैं, क्योंकि इस टाइम पे बहुत तेज़ी से काम चल रहा है खेती का। और कुछ इस प्रकार का व्यू आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से मिल रहा है NH 30 और मस्त हवा चल रही है, मौसम भी बहुत अच्छा है, धूप भी नहीं है, बादल है और बहुत सुंदर लग रहा है यहाँ से देखने में। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बढ़िया लग रहा है। फ्रेंड्स मैं आपको एक बार सिद्धन भी घुमा कर लेकर आई हूँ, तो यहाँ से आप देख सकते हैं वो दिख रहा है सिद्धन। मैंने आपको पिछले मेरे वीडियोस में है सिद्धन का घुमाया हुआ मैंने आपको, तो यहाँ से वो दिख रहा है। बाकी तो ये हमारे खेत हैं, आगे मैं जाऊंगी नहीं फ्रेंड्स क्योंकि बारिश का मौसम है, बरसात है और पापा बता रहे कि यहाँ सांप आप भी मिल सकते हैं, तो मैं आगे नहीं जा रही हूँ। बाकी तो मैं आपको बैक कैमरे से दिखा रही हूँ पूरा। और आगे भी वहाँ पे खेत है तो वहाँ पे भी रोपा लग रहा है। बाकी ये रहा मेरा खेत। और हमारे खेत के बाजू से यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे एक रेस्टोरेंट बन रहा है NH 30 पर, तो यहाँ पे रेस्टोरेंट बनने का काम चल रहा है। और फ्रेंड्स यहाँ पर मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं खेत में आई हुई हूँ और यहाँ पे धूप भी नहीं निकली है, बादल भी बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं यहाँ से। देखिए आपको मैं दिखा रही हूँ, बढ़िया मौसम हो रहा है फ्रेंड्स। और ये देखिए आप, बहुत सुंदर लग रहा है यहाँ से देखने में। और खेत में है तो यहाँ पर चारों तरफ से खुला खुला और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है और बहुत सुंदर लग रहा है यहाँ पे।
तो friends यहाँ पे ऑलमोस्ट इनका रोपा कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये ऐसे लग रहा है इनका रोपा कि जो उसका पेड़ है धान का वो एक चीज़ लगाते जा रहे हैं यहाँ पर। ऐसे लगता है फ्रेंड्स रोपा यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको आज का वीडियो? और मैंने आपको अपना खेत घुमाया, यहाँ पे दिखाया कि रोपा कैसे लगता है यहाँ पे और खेत में कैसे किसान लोग ऐसे काम करते हैं, लेबर, और यही सब काम है लेबर का करना। सीज़न वाइज इनका सब काम होता है। और ऐसे ही यहाँ पर रोपा लगता है, एक एक पौधे को मतलब इकट्ठा जमाते हैं, पहले उगता है वो, फिर उसको फिर उखाड़ कर फिर ज़मीन में लगाते हैं। तो बहुत लंबा प्रोसेस होता है धान उगने का, जिससे हमारे यहाँ चावल आता है और चावल हम खाते हैं। तो बहुत ही लंबा प्रोसेस। अभी तो ये स्टार्टिंग है, धान के पेड़ जस्ट अभी उगे हैं और उनका लगाया जा रहा है, रोपा लगाया जा रहा है। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको आज का वीडियो? वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फ्रेंड्स हम यहाँ से आ चुके हैं, यहाँ से आए वो कीचड़ बहुत ज़्यादा था और ये NH 30 है यहाँ से, तो आप देख सकते हैं NH 30 है। और पापा के साथ बाइक में आए हुए थे। जस्ट NH 30 के बाजू से हमारे यहाँ पे खेत है और अब हम जा रहे हैं बाइक से।
फोरवे में ऐसे फूल लगे हुए हैं।
फोर वे में ये ऐसे आप देख सकते हैं कितना सुंदर फोर वे है ये NH 30, और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर फूल लगे हुए हैं फ्रेंड्स। और यहीं से हमारा गांव है थोड़ा आगे। और फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि कैसे यहाँ खेत में पहले मिट्टी से उसको पानी रहता है तो मिट्टी को मचौआ कहा जाता है, खेत से मचौआ करा जाता है खेत में, और मिट्टी में फिर उसके बाद रोपा लगाया जाता है, तो ट्रैक्टर से होता है। और यहाँ पे तो अभी रोपा लगा नहीं है इस खेत में क्योंकि पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा है अभी इस खेत में, इस कारण से। और हमारे यहाँ गांव के बाहर ये जो है तो बीड़ी फैक्ट्री है, बीड़ी कारखाना है यहाँ पे, तो गांव वाले जितने बीड़ी बनाते हैं तो सब यहीं पे लाकर जमा करते हैं। और बाकी ये रहा हमारा NH 30। Okay friends, तब तक के लिए बाय। कल फिर आऊँगी एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।